हेलो दोस्तों, laxmi majagahe चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे छह बेहतरीन kitchen tips and tricks जिसे फॉलो करके आप अपने घर को, अपने kitchen को बहुत ही अच्छा और बेहतरीन बना सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन से हैं वो tips. नमस्ते, laxmi majagahe चैनल में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज के नए kitchen tips के साथ में। पहले kitchen tips हमारे हैं प्याज को लेकर। प्याज मतलब देखकर ही ऐसा लगता है कि यार प्याज से कभी काम करने ना मिले तो बहुत अच्छी बात है। तो मैं आज इनकी बहुत ही अच्छा उपाय आपको बता रही हूँ। प्याज जब भी आप काटते हैं ना तो क्या होता है, आँख में आंसू आने लगती है और बिल्कुल प्याज खाने का मन जो है वो बिल्कुल नहीं करता। तो आप क्या करें, अगर आपको प्याज काटना है तो आप क्या करें, प्याज के जो छिलके हैं ना उनको निकाल लें और उन्हें ना कम से कम बीस मिनट के लिए फ्रिज में रखें। इससे क्या होगी, प्याज जब आप काटोगे तो आँख में आंसू नहीं आएगी, तीखापना नहीं लगेगा। है ना कमाल के tips. नेक्स्ट हमारी tips है नींबू को लेकर। अक्सर गर्मियों में नींबू क्या हो जाती है, कड़क हो जाती है और गर्मियों में ही ज़्यादा नींबू की हम लोग उपयोग करते हैं, नींबू पानी पीते हैं, बहुत सारी चीज़ें नींबू का करते हैं। तो गर्मी में ही यही प्रॉब्लम रहता है कि भाई नींबू जो है हमारे कड़क हो गई है, तो इन्हें नरम करने के लिए क्या करें, इन्हें ना चिल्ड वाटर में रखें, ठंडा पानी में रखें, या फिर आपके पास में नॉर्मल पानी है तो आप नॉर्मल पानी में भी इन्हें ना डुबो कर रख सकते हैं कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए। तो उससे क्या होगी, आपकी जो नींबू है ना वो नरम हो जाएगी और आपके जो नींबू के रस है वो बहुत ज़्यादा निकलेंगे। तो है ना कमाल की tips. नेक्स्ट हमारी tips है प्याज को लेकर। अक्सर हम सैलेड में प्याज खाते हैं, मतलब कि प्याज की ज़्यादा ज़्यादा भी नहीं, लेकिन हम फिर नॉर्मली कंपलसरी प्याज जो है वो खाती हैं। तो आप जब भी प्याज को खा रहे हैं या फिर प्याज को काट रहे हैं मतलब सैलेड के लिए, तो क्या करें, प्याज को ना पानी में डुबो कर रखें और थोड़ा सा अगर हो सके तो नमक डाल लें। तो इससे क्या होगी, इसका जो तीखापना रहेगा ना वो दूर हो जाएगी। और आप जब खाते हो और मुंह की बास आती है, प्याज खाने के बाद में नॉर्मली बास ही आती है मुंह की, तो इसलिए तो बहुत लोग प्याज नहीं खाते, तो ये बास भी नहीं आएगी अगर पानी में इस तरह से आप डुबो कर रखोगे तो, भिगो कर रखोगे तो। तो क्या करें, कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए पानी में भिगो कर रखें और फिर बाद में इनको सैलेड के रूप में खाने के लिए दिए। नेक्स्ट हमारी tips है अगेन नींबू को लेकर। क्या होता है, फ्रिज में ना बहुत बास आने लगती है, बदबू आने लगती है, तो आप क्या कर सकते हैं, फ्रिज में ये जो आधा नींबू है ना, आधा नींबू को रख दे। इससे क्या होगी, फ्रिज में बिल्कुल बास नहीं आएगी, ताजगी पना रहेगी और बिल्कुल मतलब कि वो एक अलग ही स्मेल है, जैसे हम लोग फ्रिज खोले वैसे अलग ही स्मेल आती है। तो ये आधा नींबू रखने से बिल्कुल नहीं आएंगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे बिस्किट के बारे में। हर घर में बिस्किट रहती है नॉर्मली, आज के ज़माने में तो सभी घर में, सभी के घर में बिस्किट जो है वो रहते हैं। तो हम लोग सुबह सुबह चाय के साथ में बिस्किट खाते हैं नॉर्मली। तो जब हम बिस्किट खाते हैं तो पूरा एक पूड़ा हम लोग बिस्किट को जो है ना वो पूरा फाड़ते हैं, लेकिन एक पूड़ा हम पूरा नहीं खा सकते, तो क्या करते हैं, उनको ना ऐसे ही रहने देते हैं। तो उससे क्या हो जाती है, बिस्किट जो है वो नरम हो जाती है। ये तो नॉर्मली हो ही जाती है और उसके बाद में वो जो बिस्किट है हम लोग नॉर्मली फेंक देते हैं या फिर खाते भी नहीं हैं।
तो अगर यही बिस्किट को आप अच्छे रखोगे तो आप क्या कर सकोगे, नेक्स्ट डे भी यही बिस्किट को आप खा सकोगे। उसके लिए क्या करना है, नरम ना हो इसके लिए क्या करना है, हमको एक एयर टाइट डब्बा लेना है। नॉर्मली सबके घर में एयर टाइट डब्बा रहता है, तो ये इस तरह से एयर टाइट डब्बा ले। उसके बाद में क्या करना है, इसमें चावल को डालें। चावल बहुत कमाल की चीज़ है, तो इसमें क्या करना है, चावल को डालें। उसके बाद में ये जो बिस्किट बची हुई है बाकी के, मतलब कि हमारे खाने के बाद में जो बाकी के बिस्किट बचे रहते हैं, तो बिस्किट को क्या करें, ये चावल के ऊपर में डाल दे। देखिए इस तरह से। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें ना इनके ढक्कन लगा देना है और इन्हें ऐसे ही रहने देना है। चावल क्या करती है, पानी को ऑब्जर्व करती है, इसलिए कभी भी इनको नमी नहीं होने देती, बिस्किट को जो है वो नमी नहीं होने देती। और दूसरा तरीका है, आप बिस्किट को एक प्लेट में ही फ्रिज में रख दें। अगर नमी हो गई है बिस्किट तो नरम हो गई है तो प्लेट में फ्रिज में रख दें, तो आपकी जो बिस्किट है बिल्कुल जैसा का वैसा हो जाएगा। जैसे हम मार्केट में से लाते हैं ना, तो वैसी ही हो जाएगी। नेक्स्ट हमारे tips है झुमके को लेकर। झुमका और लहसुन, इसका कॉम्बिनेशन कभी जुड़ता नहीं, लेकिन अगर आप जोड़ोगे तो बहुत काम की चीज़ है। मैं आपको बताती हूँ आज क्या है, क्यों इतना काम की चीज़ है ये झुमका और लहसुन। एक्चुअली क्या होता है, आर्टिफिशियल जो झुमके रहते हैं तो उनको ना पहनना पसंद नहीं करते, मतलब कि जो जो हमेशा सोने की चीज़ें पहनते हैं ना, तो उनको आर्टिफिशियल उनके कान में जो है ना वो सहन नहीं होती। उससे क्या होता है, अगर वो कभी आर्टिफिशियल पहन ले तो उनके कान में थोड़ा वो पानी आने लगता है, मतलब कि चिपचिपा हो जाती है कान, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती है। नॉर्मली ये चीज़ें होती है क्योंकि मैंने भी देखी है। तो ये चीज़ें होती है, तो ये चीज़ें ना होना चाहिए, क्योंकि भाई मन तो करता है ना कि भाई हम लोग आ, कोई दूसरे भी आर्टिफिशियल झुमके जो है वो पहने, हमेशा सोना के तो नहीं पहन सकते ना। तो कभी-कभी मन होता है हमारा आर्टिफिशियल पहनने का, लेकिन उस आ, कान में चिपचिपा होने की प्रॉब्लम से हम लोग कोई पहनते नहीं। तो आज मैं वो प्रॉब्लम जो है वो दूर करने वाली हूँ। तो क्या करें, अगर आपको आर्टिफिशियल झुमके जैसे कल पहनना है तो आज रात को क्या करना है, इन्हें ना लहसुन में इस तरह से दबा कर रखना, मतलब कि लहसुन में लगा रख। ये देखिए रात भर इसको लहसुन में दबा कर रखना है। इससे क्या होगी, आपके जो कान है ना उस चिपचिपा नहीं होंगे। और दबा के रखने के बाद में, रात भर रखने के बाद में क्या करना है, इनको ना लहसुन से ही घस ले। देखिए इस तरह से इधर उधर से घस ले। इससे क्या होगी, आपके जो आप जब झुमके पहनोगे तो आपके कान जो है ना वो चिपचिपा नहीं होंगे और आप नॉर्मली जैसे सोने के पहनते हैं वैसे ही ये झुमके भी पहन सकते हैं। तो है ना बहुत ही कमाल की tips.